तो हेलो गाइस, तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे Schmidt rearrangement reaction के बारे में। तो गाइस हम पहले बात कर लेते हैं रीअरेंजमेंट रिएक्शंस कौन से रिएक्शंस होते हैं। ये ऐसे रिएक्शंस होते हैं, तो सपोज मान लीजिए अगर हमें कोई भी कंपाउंड को प्रिपेयर करना है कोई अनदर कंपाउंड से, वो कंपाउंड हम प्रिपेयर नहीं कर पा रहे हैं, तो उस कंडीशन पे हम यूज़ करते हैं रीअरेंजमेंट रिएक्शन। तो जैसे एग्जांपल देखते हैं, तो सपोज मान लीजिए हमें प्रिपेयर करना है methyl acetamide with the help of acetone oxime, तो हम प्रिपेयर कर रहे हैं इससे अपना मिथाइल एसिटामाइड। ये हमारा प्रिपेयर नहीं हो रहा है, तो उस कंडीशन पे हम यूज़ करते हैं रीअरेंजमेंट रिएक्शन। इसमें होता क्या है गाइस, हम बोल सकते हैं एडिशन या रिमूवल करते हैं कोई भी ग्रुप का। हम बोल सकते हैं एडिशन या रिमूवल करके हम कंपाउंड प्रिपेयर करते हैं जो कंपाउंड हमें चाहिए होता है, ठीक है, with the help of rearrangement reaction. तो then हम बात करते हैं Schmidt rearrangement reaction में हम करते क्या हैं। जैसे देखो हम कार्बोक्सिलिक एसिड लेते हैं, रिएक्ट करवाते हैं हाइड्रोजोइक एसिड के साथ in the presence of H two S O four plus water moiety. Then जो अपना कंपाउंड फॉर्म होता है अमाइन फॉर्म हो जाता है, प्लस जो अपना कार्बन डाइऑक्साइड है और जो नाइट्रोजन गैस है ये अपने बाहर निकल जाते हैं। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं इसके मैकेनिज्म के बारे में। तो फर्स्ट स्टेप में हम क्या करते हैं, जो अपना हाइड्रोजोइक एसिड था ना उसको हमने ओपन करके लिख लिया है। तो ये हमारे पास दो फॉर्म बनते हैं ओपन करके, ये अपना थर्टी परसेंट स्टेबल होता है, ये अपना सेवेंटी परसेंट स्टेबल होता है। तो हम बोल सकते हैं जो अपना मोस्ट स्टेबल होता है उसी कंपाउंड को हम यूज़ करते हैं। तो हम इसी कंपाउंड को हम यूज़ करेंगे अपने मैकेनिज्म के अंदर। तो सेकंड स्टेप में हम क्या करते हैं, जो अपना कार्बोक्सिलिक एसिड था ना उसको हम रिजेक्ट करवा देंगे एच पॉजिटिव के साथ। तो हम बोल सकते हैं यहाँ पे क्या कर रहे हैं, हम प्रोटोनेशन कर रहे हैं। प्रोटोनेशन मतलब क्या होता है, एडिशन ऑफ हाइड्रोजन। यहाँ पे क्या कर देंगे, हाइड्रोजन की एडिशन कर देते हैं। देन क्या होगा, जो अपना एच पॉजिटिव है ये जाएगा ऑक्सीजन के पास जाके अटैच हो जाएगा। यहाँ पे क्या होगा, जो अपना एच एच ओ है अपना मिलके अपना वाटर मिल जाएगा, जो वाटर मोइटी है यहाँ से बाहर निकल जाएगा, और जो अपना एच पॉजिटिव है ये अपने कार्बन के ऊपर चल जाएगा। जैसे देखो ये कार्बन के ऊपर गया, देन जो अपना ये वाला कंपाउंड है वाटर है ये बाहर निकल गया, सिंपल है। तो देन हम बात करते हैं थर्ड स्टेप के बारे में। जैसे देखो जो थर्ड स्टेप है ये कंपाउंड हमने सेकंड स्टेप से उठा लिया, देन जो ये वाला कंपाउंड है ये हमने फर्स्ट स्टेप से उठाया है। जैसे देखो ये वाला कंपाउंड है ना ये हमने उठा लिया। देन क्या होगा उसके बाद देखो जो अपना नेगेटिव वाला है ना, जैसे देखो सिंपल सी बात है, जो अपना यहाँ पे पॉजिटिव है यहाँ पे पॉजिटिव है नेगेटिव है, तो कौन जुड़ता है, जैसे देखो यहाँ पॉजिटिव है तो इसके पास कौन आके अटैच होगा, नेगेटिव वाला ही होगा ना, सिंपल सी बात है। तो जो अपना नेगेटिव वाला होगा वो जाके अटैच हो जाएगा पॉजिटिव वाले के पास, देन अटैच हो गया, देन जो अपना कंपाउंड होगा कुछ ऐसे फॉर्म हो जाएगा। तो देन हम बात करते हैं फोर्थ स्टेप के बारे में। जैसे देखो फोर्थ स्टेप में हम क्या करते हैं, जो अपना नाइट्रोजन गैस है ना, ये वाला, ये वाला जो गैस है नाइट्रोजन यहाँ से बाहर निकल जाएगा। देन जो अपना ये पॉजिटिव है ये आ जाएगा नाइट्रोजन के पास, और जो ये वाला कंपाउंड है जैसे देखो जो अपना ये आर है ना ये चल जाएगा नाइट्रोजन के पास। ये जो बॉन्ड ब्रेक हुआ था ना, यहाँ से जो अपना नाइट्रोजन गैस निकला था तो ये बॉन्ड तो फ्री था, देन जो अपना आर ग्रुप है यहाँ के नाइट्रोजन के पास ज्वाइन हो जाएगा, और जो यहाँ से क्या होगा, एक बॉन्ड इसका फ्री हो जाएगा। यहाँ पे अपना पॉजिटिव तो था ही, बट यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे तीन बॉन्ड बनाया था ना, यहाँ पे एक पॉजिटिव भी था, तो यहाँ से एक और डबल बॉन्ड में कन्वर्ट हो जाएगा। सिंपल सी बात है। यहाँ पे क्या हुआ, डबल बॉन्ड में कन्वर्ट हो गया, बाकी जो अपना आर ग्रुप है ये नाइट्रोजन पे आके जुड़ गया। देन जो अपना कंपाउंड फॉर्म हो गया ये वाला हो गया। देन उसके बाद हम कराएंगे वाटर के साथ रिएक्ट, ठीक है। देन वाटर के साथ रिएक्ट करवाने के बाद क्या होगा, जो कि हमको पता है जो अपना वाटर होता है वो ब्रेक किस में होता है, जैसे देखो ये अपना क्या है, वाटर है, ठीक है। ये ब्रेक किस में होता है, O H negative plus H positive में। देन जो अपना ओ एच नेगेटिव है अटैच हो जाएगा कार्बन के पास, उससे पहले क्या होना पड़ेगा, जो डबल बॉन्ड है उसे ब्रेक होना पड़ेगा। जैसे देखो ये अपना होगा डबल बॉन्ड हो गया, ब्रेक हो गया, तो एक इलेक्ट्रॉन इसका फ्री हुआ, एक इलेक्ट्रॉन इसका फ्री हुआ। जो यहाँ का इलेक्ट्रॉन फ्री हुआ था, देन जो अपना ओ एच नेगेटिव वाला ग्रुप है यहाँ तक अटैच हो जाएगा, सिंपल सी बात है। और जो अपना एच पॉजिटिव ग्रुप था ये जाके अटैच हो जाएगा नाइट्रोजन के पास, सिंपल सी बात है। जो अपना एच पॉजिटिव ग्रुप था ना ये जाके अटैच हो जाएगा नाइट्रोजन के पास। देन जो अपना कंपाउंड फॉर्म हो जाएगा कुछ ऐसे फॉर्म हो जाएगा, जैसे ही देखो ये अपना सी ओ आ गया, देन ओ एच यहाँ पे जाके ज्वाइन हो गया था, और जो एन एच आर तो था ही, जैसे देखो एन एच देन आर यहाँ पे आ गया, देन जो अपना हाइड्रोजन यहाँ पे एडिशन हुआ था, बाकी पॉजिटिव तो था ही। देन हम क्या करेंगे, इसकी रीअरेंजमेंट करेंगे। हम बोल सकते हैं यहाँ क्या करेंगे, जो अपना एच पॉजिटिव है ना इसकी हम करेंगे रिमूवल। देन जो अपना एच पॉजिटिव है यहाँ से रिमूव हो जाएगा। देन देखो हमें रिमूव क्यों कराया, क्योंकि हमें कार्बन डाइऑक्साइड ही बनाना था ना। जैसे देखो हमें बनाना था प्रोडक्ट में कार्बन डाइऑक्साइड, सिंपल सी बात है। देन क्या हुआ, यहाँ से जो अपना सी ओ टू है, कार्बन डाइऑक्साइड है, यहाँ से अपना बाहर निकल जाएगा। देन जो अपना कंपाउंड फॉर्म हो जाएगा अमाइन हो जाएगा, प्लस कार्बन डाइऑक्साइड हो जाएगा, प्लस नाइट्रोजन गैस हो जाएगा। ये अपने गैस है ये उड़ जाएंगे वैसे ही, ठीक है। तो इस काफ़ी ईजी mechanism थी। तो देन हम बात करते हैं इसके एग्जाम्पल के बारे में। हमने बेंजोइक एसिड ले लिया, रिएक्ट करवा दिया हाइड्रोजोइक एसिड के साथ in the presence of H two S O four plus water and to form a aniline. तो सिंपल सी बात है, इसमें हम करते क्या है, जैसे देखो बेंजोइक एसिड ले लिया, रिएक्ट करवा दिया हाइड्रोजोइक एसिड के साथ in the presence of H two S O four plus water and to form a aniline, ठीक है। तो गाइस आपको एग्जांपल लिखनी ना ज़रूरी होती है, एटलीस्ट आपको एक एग्जांपल देनी ज़रूरी है। सो गाइस आई होप आपको समझ आ गया होगा। तो फिर भी कोई भी डाउट रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, मैं उसका रिप्लाई देने की कोशिश ज़रूर करूँगा। बाकी गाइस जो इसके नोट्स हैं मैं आपको डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल करा दूंगा, आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।